Hello everyone, welcome to Coachify. आज के सेशन में हम लोग आपके आने वाले examination IBPS RRB PO clerk mains के एग्जामिनेशन के लिए कंप्यूटर अवेयरनेस के कुछ इंपॉर्टेंट Questions को डिस्कस करने वाले हैं। तो आपने देखा होगा गाइस, आपके मेंस के एग्जामिनेशन के काफ़ी कबार एग्जामिनेशन में कुछ क्वेश्चन जो रहते हैं, चार से पाँच क्वेश्चन जो रहते हैं कंप्यूटर अवेयरनेस के, वो आपको काफ़ी डिफिकल्ट से लगते हैं, ठीक है। और वही डिफिकल्ट क्वेश्चन अगर आप क्लियरली ईजिली आप मार्कअप कर देते हो, आप उसका सही आंसर मिला लेते हो, तो आपको डेफिनेटली इसमें से काफ़ी स्कोर का बूस्टअप मिल जाता है। और इसी Questions को हम लोग आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं। कुछ जो नए Questions आपके आने वाले एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे वो हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। सो अभी हम लोग हमारे सेशन को शुरू करते हैं गाइस। सबसे पहले तो हमें प्रीवियस सेशन में हमने क्वेश्चन पूछा था। क्वेश्चन क्या था? A worksheet is made of column and rows wherein column जो है वो वर्टिकली रन होते हैं और जो रोज है वो हॉरिजॉन्टली रन होते हैं, ठीक है। इसको हम लोग कहते हैं रोज और जो वर्टिकल रहते हैं उसको हम लोग कहते हैं कॉलम। ये एक्सेल के अंदर रहता है, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ गाइस, अभी भी हमने रिसेंटली कुछ सेशंस आपके लिए अपलोड करके रखे हैं, ठीक है। जैसे कि रिसेंटली डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के जो Questions बनते हैं एग्जामिनेशन में, ठीक है, जो रिसेंटली ईसीजीसी के एग्जामिनेशन में पूछे गए थे वो आपको जाके देखने होंगे। ट्वेंटी Questions हमने इसके अंदर डिस्कस किया, काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यूनिक है। इसमें मैंने वंस कॉम्प्लीमेंट, टूज कॉम्प्लीमेंट भी डाल के रखा है। और अगर आपको किस तरीके से प्रिपेयर करना है और प्रीवियस ईयर के Questions अगर आपको जानने होंगे, ठीक है, इस IBPS RRB PO के मेंस के एग्जामिनेशन में पूछे गए तो उसका भी सेशन हमने डाल के रखा है, उसको भी आप जाके देख सकते हो गाइस, ठीक है। बैंकिंग अवेयरनेस काफ़ी बड़ा रोल प्ले करता है आपके सिलेक्शन के लिए गाइस, ठीक है। फ्रॉम जनवरी से लेके हमने अगस्त तक का जो बैंकिंग अवेयरनेस था, स्पेसिफिकली आरबीआई और उससे रिलेटेड जो बैंकिंग न्यूज़ रहती है जो आपके मेंस के एग्जामिनेशन के लिए काम में काम में आने वाला है, वो हमने आपको अपलोड करके रखा है हमारे कोचिफाई के यूट्यूब पे चैनल के ऊपर ऑलरेडी हमारे पास अवेलेबल है गाइस। इसको आप देख सकते हो, उसके जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा देता हूँ, ठीक है। साथ ही साथ आपको banking awareness, static banking awareness जो कंप्लीट हमारा एक पॉपुलर सेशन है बैंकिंग अवेयरनेस का, एमसीक्यूज ऑन स्टैटिक बैंकिंग, ये अगर आपने नहीं देखा होगा इसको जाके देखिएगा। इसका बैंकिंग अवेयरनेस टू पॉइंट टू भी हमने अपलोड करके रखा है, ये भी अगर आपने नहीं देखा होगा तो सारे इंपॉर्टेंट सेशन है इसको जाके देखना होगा। और बैंकिंग अवेयरनेस का जो मैंने सबसे पहले छः महीने का जो हमारा ये था, अभी ये तो हमारा रिसेंटली लेटेस्ट है, ठीक है, फ्रॉम जून, जुलाई और अगस्त मंथ का। लेकिन इसके पहले के अगर आपको बैंकिंग अवेयरनेस की न्यूज़ पढ़नी होगी, ठीक है, इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पढ़ना होगा तो ये सेशन अवेलेबल है। साथ साथ हमारे पास जुलाई और अगस्त का भी जल्दी से जल्दी आपका जो करंट अफेयर्स का मंथली करंट अफेयर्स है वो जल्दी अपलोड हो जाएगा। फ्रॉम जनवरी से लेकर जुलाई अगस्त तक हमारे पास करंट अफेयर्स अवेलेबल है मंथली, इसको डेफिनेटली वॉच आउट कीजिएगा, जिसके अंदर हमारे पास में national international news, books and authors हो गया, MOU and scheme, banking and appointment, ये सारी चीज़ें जो है हंड्रेड प्लस बुलेट न्यूज़ के साथ में हमने एडिशनली जो हम लोग आपको प्रोवाइड कराते हैं, इस तरीके से सेशंस का हमारा एक स्टैंडर्ड हमारा पैटर्न है। इसको आप जाके डेफिनेटली वॉच कीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मंथली करंट अफेयर्स को क्विकली रिवाइज करना आपके मेंस के एग्जामिनेशन के लिए काफ़ी ज़्यादा फायदेमंद रहने वाला है। साथ साथ फ्रॉम जनवरी टू मार्च हमारे पास ई बुक्स और उसके करंट अफेयर्स के सेशन अवेलेबल है, उसको भी वॉच आउट कीजिएगा, ठीक है। अभी हम लोग हमारे सेशन को देख, देखते हुए हमारा सबसे पहला क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन क्या है देखिए, इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखिएगा।
Identify the most accurate statement about the application of XML ठीक है, एक्सएमएल का फुल फॉर्म क्या होता है? सबसे पहले तो आपको ये बात ध्यान में रखना होगा, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज, ठीक है, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज। एक्सटेंसिबल का एक्स नहीं आता, ये हमारा ई से शुरू होता है, लेकिन हम लोग लिखते वक्त इसको एक्सएमएल लिखते हैं, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा, एग्जामिनेशन में अगर एक्सएमएल का ई से अगर आपको आया तो that mean x से आया तो वो गलत हो जाएगा, एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज बोलते हैं हम लोग उसको, ठीक है। तो ये जो एक्सटेंसिबल मार्कअप लैंग्वेज है हम लोग यूज़ करते हैं to describe hierarchically organised information, ठीक है, ये हम लोग यूज करते हैं। It is use to describe the hierarchically organised information. Option A इस क्वेश्चन का यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाएगा। हालांकि ऑप्शन बी, सी और डी यहाँ पे स्टेटमेंट गलत हो जाएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन इज, क्वेश्चन काफी इंपॉर्टेंट है, which of the following is not related related to the format of animation. अब देखिए एनिमेशंस आपने देखे होंगे कि मैं आपको काफ़ी कबार सेशंस के अंदर पढ़ाते वक्त एनिमेशंस के माध्यम से पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो एनिमेशंस का जो फॉर्मेट है इसमें से कौन सा एक रिलेट नहीं करता है, ठीक है। तो ध्यान में रखिएगा फ्लिक फॉर्मेट, ठीक है, ये हमारा एक वैलिड फॉर्मेट है। क्विक टाइम ये भी वैलिड है, एमपेग ये भी हमारा वैलिड है, ठीक है। और जो एमिका है ये हमारा एक वैलिड फॉर्मेट नहीं है, हम लोग कह सकते हैं रिलेटेड टू द एनिमेशन. हालांकि एमपेग फोर जो है, ठीक है, हमारा फेस बॉडी एनिमेशन है, ठीक है, एक पार्ट ऑफ एमपेग फोर है इंटरनेशनल स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंगली, ठीक है। ये आपको ये नहीं पूछने वाला है, सिर्फ आपका एमपेग फोर का फुल फॉर्म आपको ध्यान में रख लीजिएगा। क्विक टाइम, ठीक है, ये किसका है, किसने डेवलप किया, ये एप्पल ने डेवलप किया, ये एग्जामिनेशन में काफ़ी बार पूछा जाता है, ये आप ध्यान में रखिएगा। एंड फ्लिक फॉर्मेट ये किसने डेवलप किया था, ये ऑटोडेस्क ने डेवलप किया। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, अभी भी रिसेंटली पूछे गए सारे क्वेश्चन से, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is, which of the following is not a valid master view option in a Microsoft PowerPoint 2016? Microsoft PowerPoint 2016 के अंदर इसमें से कौन सा एक वैलिड मास्टर व्यू ऑप्शन नहीं है, ऐसा मैं क्वेश्चन में पूछा गया। ध्यान में रखिएगा, नोट्स मास्टर, हैंडआउट मास्टर और स्लाइड मास्टर ये हमारे तीन व्यूज इसके अंदर आते हैं, लेकिन जो आउटलाइन मास्टर है ऐसा कोई भी आता नहीं। अब देखिए, अब देखिए इसके संदर्भ में आपको, इसके साथ मैं आपको कुछ क्वेश्चंस बता रहा हूँ वो कैसे बन सकते हैं। एक तो जो है इंपॉर्टेंट है कि आपको जो ये जो मास्टर व्यूज़ है ये कौन से टैब के अंदर देखने को मिलते हैं, ठीक है, व्यूज़ टैब के अंदर मास्टर ग्रुप के अंदर ही हमें देखने को मिलता है, ठीक है। इसलिए आपको बता दूं हमारा जो सेकंड मैराथन है हमारे कोर्स के अंदर ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस कर करके अलग अलग टैब्स में क्या क्या चीज़ें रहती है ये मैंने बता के रखा था, ठीक है। इसको आप वॉच कीजिएगा राइट जाके। स्लाइड मास्टर, हैंडआउट मास्टर और नोट्स मास्टर हमारे रहते हैं, लेकिन आउटलाइन मास्टर ऐसा कोई भी हमारा एक वैलिड मास्टर व्यू ऑप्शन नहीं है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट 2016 के अंदर, ओके। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, which one is a measure of software complexity. Software कितना कॉम्प्लेक्स है ये हम लोग कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं, कैसे हम लोग उसका किस तरीके से हम लोग डिफाइन कर सकते हैं। Number of lines of code, Number of man year, number of function point. तो ध्यान में रखिएगा कितने नंबर का वो कोड है, ठीक है। Number of lines of code से हमारा डिफेंड करते हैं कि हम लोग सॉफ्टवेयर कितना कॉम्प्लेक्स है। अगर आपका आपको बेसिक सॉफ्टवेयर है, अगर हमने 500 लाइंस में अगर मान लो एक लाइन ऑफ कोड है, ठीक है, और उसके बियॉन्ड हमारा 1000 लाइन ऑफ कोड का सॉफ्टवेयर है, तो कितना कॉम्प्लेक्स है, ठीक है, ये हमें किससे पता चलता है, उसके लाइन ऑफ कोड से पता चलता है गाइस, ठीक है, ध्यान में रखिएगा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा इस केस में। Next question is find x, ठीक है, हमें x का वैल्यू पता करना है। अगर 356 टू the base 8 है, that means octal का हमें हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है, ठीक है। ऑक्टल टू हेक्साडेसिमल कन्वर्ट करते वक्त हमें आपको सीधा सीधा बताया था, हालांकि एक सेशन अवेलेबल है, अगर आपको कन्वर्ट करते नहीं आता होगा तो वो सेशन डेफिनेटली वॉच कीजिएगा। आपको नहीं उसके लिंक मिल रही होगी तो मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। थ्री फाइव सिक्स, ठीक है। अभी आपको क्या इसमें कन्वर्ट करना है, हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है। सबसे पहले तो इसका बाइनरी इक्विवेलेंट हम लोग लिख लेते हैं गाइस। सिक्स का बाइनरी इक्विवेलेंट होता है वन वन जीरो, फाइव का होता है वन वन जीरो वन, थ्री का होता है जीरो वन वन। अब इसको क्या करना है हमें, ये हमें हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट करना है। तो ध्यान में रखिएगा हेक्साडेसिमल में हेक्सा में हम लोग कन्वर्ट करते हैं तो चार चार की पेयर बनाते हैं, ठीक है। तो ये हो गया मेरी फर्स्ट पेयर और हमारी दूसरी पेयर और यहाँ पे जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा zero one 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 zero one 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 zero, ऐसे चार चार की पेयर बनेगी। अभी हम लोग ट्रिपल वन जीरो को क्या रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं ई, सेम यहाँ पे आ जाएगा ई, ये हेक्साडेसिमल में, ठीक है। आपको पता है जीरो से लेकर नाइन तक और हमारे पास में फिर ए से लेके एफ तक हमारे पास में एक अल्फ़ाबेट्स रहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा हेक्साडेसिमल नंबर सिस्टम में आता है और यहाँ पे जीरो आ जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। तो ये नंबर सिस्टम के जो कन्वर्जन है आपको पता होना डेफिनेटली ज़रूरी है। सो देखते हैं हमारा next question, hacktivism is what, ठीक है। क्वेश्चन काफ़ी इंटरेस्टिंग है और अभी अभी रिसेंटली एक एग्जामिनेशन में पूछा गया था। हैक्टिविज्म मतलब क्या होता है, it is act of hacking a computer system for politically और सोशली मोटिवेटेड पर्पस। मतलब क्या है, पॉलिटिकली एक हमारा जेन्युइन पर्पस है, ठीक है, सोशली हमारा जेन्युइन पर्सन है, तो उसके लिए अगर हम लोग हैकिंग करते हैं तो उसको हम लोग कहते हैं हैक्टिविज्म। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। इस तरीके से जो टर्म टर्म्स होती है, टर्मिनोलॉजीज होती है, हमें एग्जाम में जाके नई नई चीज़ें पता चलती है, लेकिन मैं आपको अर्ली आपको सारी चीज़ें अवेयर कराते हुए चल रहा होगा, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। हैक्टिविज्म किससे है, हैक और एक्टिविज्म, ठीक है। It is defined as a hacktivist, हम लोग कह सकते हैं कि जो एंगेज करता है एक्टिविज्म में, तो उसको हम लोग कहते हैं एक्टिविस्ट, ठीक है। बट लेकिन क्या है, पॉलिटिकली और सोशली मोटिवेटेड पर्पस के लिए जो हैकिंग होता है, ठीक है, कंप्यूटर सिस्टम का, उसको हम कहते हैं hacktivism. Okay, next question is काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सारे हालांकि Questions इंपॉर्टेंट है। A special software to create a job queue in is called as, ठीक है, जॉब क्यू को क्रिएट करने के लिए एक स्पेशल तरीके का सॉफ्टवेयर आता है, उसको हम कहते हैं स्पूलर गाइस, ठीक है, उसको हम लोग कहते हैं स्पूलर। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर रहेगा। इस तरीके से Questions को आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। स्पूलर क्या है, एक पीस ऑफ सॉफ्टवेयर है, बेसिकली स्पूलर क्या है, पीस ऑफ सॉफ्टवेयर, ठीक है, सॉफ्टवेयर का पार्ट है जो एक स्टैंडर्ड रिक्वेस्ट क्यू जो है वो जनरेट करता है। ऑप्शन बी, ये हमारे नॉर्मल जॉब्स की बात नहीं कर रहे हम लोग गाइस, ठीक है, जो प्रोसेसेस रहती है उसकी बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is in context of M S Word fill in the blank create a dash. देखिए अगर हमें क्या पूछा गया है, पहले तो क्वेश्चन को समझ लेना होगा। एम एस वर्ड की अगर हम लोग बात करते थे, यहाँ पे ब्लैंक स्पेस बताई गई है, उसमें कुछ आपको अप्रोप्रिएट ऑप्शन बताना है। Create a dash to assign a name to specific point in a document, ठीक है। हमें क्या बोला गया है, हम लोग क्या करते हैं, एक नेम या फिर स्पेसिफिक पॉइंट एक डॉक्यूमेंट में मार्क करने के लिए, ठीक है, असाइन करने के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं, clip art, bookmark, hyperlink, cross reference. अब देखिए यहाँ पे जो है हाइपरलिंक, यहाँ पे ऑप्शन गलत हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर है option book, B, bookmark. Hyperlink मतलब क्या होता है, मैं आपको देखा होगा हमारे ई बुक्स के अंदर मैं आपको बताता हूँ कि यहाँ पे आप क्लिक करके आप उसको जाकर उस पर्टिकुलर लिंक पे जा सकते हो, या फिर आप क्लिक करके इस लिंक पे क्लिक करके आप कोई वीडियो देख सकते हो, ठीक है, या फिर उस स्लाइड पे जा सकते हो, उसको हम लोग कहते हैं हाइपरलिंक। लेकिन स्पेसिफिक पॉइंट अगर क्रिएट करना है वर्ड के अंदर में, ठीक है, तो उसको हम लोग बुक मार्क के द्वारा यूज़ करते हैं। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। ऑप्शन ए और डी हम लोग मार्क कर सकते हैं इजीली, लेकिन यहाँ पे दो ऑप्शन में हम लोग कंफ्यूज हो सकते थे, इसलिए मैं आपको दोनों का भी कंफ्यूजन क्लियर करा दिया। Okay, next question is a tiny bootstrap loader program is situated in, ठीक है, एक बूटस्ट्रैप लोडर प्रोग्राम जो है कहाँ पे रहता है, हार्ड डिस्क में रहता है, रोम में रहता है, बायोस में रहता है, नॉन ऑफ दिस में। काफ़ी सारे एस्पिरेंट्स जो है बूटस्ट्रैप के को वर्ड देख के बायोस मार्क करके आ सकते हैं, लेकिन इसका करेक्ट आंसर है रोम गाइस, ठीक है। रीड ओनली मेमोरी के अंदर हमारे पास ये बूटस्ट्रैप प्रोग्राम जो है लोड किया जाता है, ठीक है। एक स्मॉल ऑपरेटिंग प्रोग्राम रहता है हमारा, ठीक है, जो रहता है हमारे पास रीड ओनली मेमोरी रोम के अंदर सिचुएटेड। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is which of the following is not a valid file extension of audio file. Audio file का एक वैलिड फाइल एक्सटेंशन कौन सा नहीं है? Dot M P three, dot W A V, dot mid, ये हमारे वैलिड फाइल एक्सटेंशन है ऑडियो फाइल से। अब देखिए फाइल एक्सटेंशन मतलब क्या होता है, अगर हमने यहाँ पे लगा दिया, ठीक है, आ, कोई भी सॉन्ग का नाम मान लो ए बी सी, ठीक है, डॉट एम पी थ्री, देखिए ये डॉट एम पी थ्री मतलब क्या होता है, इससे हमें समझ में आ जाता है कि ये फाइल कौन सी है, ये फाइल है हमारी गाने की, सॉन्ग्स हम लोग इसे हम लोग कह सकते हैं, ठीक है। तो हमें क्या होता है कि अगर हम लोग डॉट जिप, ठीक है, हम लोग डॉट आर ए आर, ठीक है, अगर ये फाइल लगाते तो ये मान लेते कि ये जो फाइल है ये जिप फाइल होती है करके। तो इसका करेक्ट आंसर है हमारे पास ऑप्शन बी कि एक वैलिड फाइल एक्सटेंशन नहीं है। फाइल एक्सटेंशन हमें बताता है कि वो कौन से टाइप की फाइल है, ठीक है। हालांकि जो ऑडियो फाइल्स है काफ़ी अलग अलग तरीके के आ सकते हैं, लॉसी कॉम्प्रेस्ड फॉर्मेट हो गया, अनकॉम्प्रेस्ड हो गया, लॉसलेस कॉम्प्रेस्ड फॉर्मेट हो गया, उसके अंदर भी ए I F F है, ठीक है। मैं आपको लिखा देता हूँ, आपकी इसके जो ये है गाइस, आप इसका जो फुल फॉर्म है ध्यान में रखिएगा, इसका पढ़ लीजिए एक बार, ठीक है। पी सी एम होता है, ठीक है, डब्ल्यू ए वी होता है, ठीक है, ए I F F होता है, उसके बाद में फ्लैक है, ठीक है, उसके बाद में हमारा ए आ, जो होता है ए एल ए सी आता है, ठीक है, उसके बाद में हमारा मिड आता है, उसके बाद में हमारा डब्ल्यू एम ए आता है, ठीक है, और काफ़ी सारे आते हैं, हालांकि एम पी थ्री भी है, ए ए सी भी आता है जो आपके आजकल ब्लूटूथ हेडसेट सपोर्ट करते हैं, ठीक है, डब्ल्यू एम ए भी आता है इसके अंदर, ठीक है, हमने ऑलरेडी डिस्कस कर दिया। तो इन सारे जो है इसके एब्रीविएशंस आपको अच्छी तरीके से पता होना ज़रूरी है। ओके, ये लेटेस्ट है गाइस, ठीक है, आपको आने वाले एग्जामिनेशन में Questions देखने को मिल सकते हैं। Next question is which of the following view is the most suitable to rearrange slides in a PowerPoint. मैंने आपको काफ़ी क्वेश्चन काफ़ी बार पता आ, करवाया है। अगर आपको रीअरेंज करना है स्लाइड्स के अंदर तो कौन से व्यूज़ के अंदर जाते हैं हम लोग, स्लाइड सॉर्टर व्यूज़ को हम लोग कहते हैं गाइस। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। और स्लाइड सॉर्टर व्यू जो है वो व्यू टैब के अंदर रहता है माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट के अंदर। इससे क्या होता है, हमारी जो भी स्लाइड्स रहती है वो छोटी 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 इस तरीके से हो जाती है, ठीक है, थंबनेल के जैसे, और हम लोग इसको इधर से उधर मूव कर सकते हैं, ठीक है, अरेंज कर सकते हैं। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। एक चीज़ बता दूं गाइस, आपके आने वाले IBPS RRB PO और क्लर्क के मेंस के एग्जामिनेशन के लिए हमने Computer Express Course अभी का रिसेंटली इसी के एग्जामिनेशन के वक्त रिलीज़ कर दिया था। उसी को आपको रिकॉल कराना चाहता हूँ। अगर नए स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं और उनको नहीं नहीं पता होगा तो हमने computer introduction of computer, memory, computer hardware, OS software and programming languages, computer network and topologies, internet and computer security, number system, OSI, DBMS, MS Office, abbreviation, file extension हो गया, शॉर्टकट कीज, ठीक है, ये सारी चीज़ें जो है हमने हमारे Computer Express Course के अंदर आपको अपलोड करा के रखे गए, ठीक है। छः से सिक्स प्लस वन सेवन इसमें फुल लेंथ लेक्चर्स है आपके पास, ई बुक्स भी हमने अपलोड करके रखे और एक कोर्स हमारा कंप्लीट हो चुका है और एक साल के वैलिडिटी के साथ मैंने आपको सिर्फ इसको नाइन्टी नाइन रुपीज़ में अभी भी हमारे कोचिफाई के एप्लीकेशन के ऊपर प्रोवाइड करा के रखा है। Computer Express Course इसका नाम है कि हम लोग कम समय के अंदर, जैसे आपके एग्जामिनेशन कुछ ही दिनों में है, इसी महीने में, ठीक है, तो आपको जल्दी से जल्दी कंप्लीट करने के लिए फाइव डेज़ के अंदर ही आपका कंप्लीट कोर्स कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अगर हम लोग सेवन डेज़ भी करते हैं, ठीक है, बोलते हैं कि एक एक सेशन को आप लोग एक एक दिन देखते हैं, तो आपका सेवन डेज़ के अंदर कंप्लीट computer awareness का जो जितने मैं टॉपिक बता रहा हूँ ये सारी चीज़ें कवर अप हो जाएगी आप, ठीक है। तो इसको वैलिडिटी भी है, एक साल के अंदर आप कितने भी बार इस वीडियोस को जाके देख सकते हो, उसकी ई बुक को पढ़ के एग्जामिनेशन के तीन चार दिन पहले ई बुक को पढ़ के आप उसका रिवीजन भी कर सकते हो। एक फ्लैट एटी कूपन हमने लगा लगा के रखा था, इसके लिए एटी परसेंट का कूपन जो है लगा के रखा था और उसी को हमने कंटिन्यू किया कि बाकी सारे एस्पिरेंट्स को भी अफोर्डेबल रेट में आपको मिल सके। इसको बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, अगर इसको मिस करते तो काफ़ी जो नई चीज़ें मैंने आपको बताई उसको आप बिल्कुल मिस कर दोगे आपके आने वाले एग्जामिनेशन के लिए, सारे एग्जामिनेशन के लिए अपकमिंग ये वैलिड है और ये यूजफुल भी है, ठीक है। इसको आप किस तरीके से परचेस करना है आपको आपको बता दिया ऑलरेडी। कोचिफाई का आप डाउनलोड कर लीजिएगा, पेड कोर्सेज में आपको फ्लैट एटी कूपन कोड लगा देना है, उसके बाद पेमेंट करके आपका जो है सिर्फ नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको एक कोर्स मिल जाएगा। आप सोच सकते हो एक साल के लिए नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपका कंप्लीट computer awareness प्रिपेयर हो जा रहा है, ठीक है। इसको डेफिनेटली ज्वाइन कर लीजिएगा और उसको वॉच कीजिएगा, ना कि सिर्फ ज्वाइन करके रख देना है, ठीक है। इसको सारे जो भी टॉपिक्स मैंने मेंशन किए हैं ये सारे इसको अच्छी तरीके से पढ़ लेना है सात दिनों के अंदर, ठीक है। बढ़ते अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन के। क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारे पास में, identify the oldest phone hacking technique used by hackers to make free calls, ठीक है। एक पुरानी एक हमारी फ़ोन हैकिंग टेक्नोलॉजी है, ठीक है, जो हैकर्स के द्वारा यूज़ की जाती है, टेक्निक्स है, ठीक है, हैकिंग टेक्निक है, जिससे हम लोग फ्री कॉल्स कर सकते थे, उसको हम लोग कहते हैं फ्रीकिंग गाइस, ठीक है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। देखिए आपने नया वर्ड सुना होगा, फिशिंग, क्रैकिंग, स्पैमिंग हमने सुन के रखा, लेकिन इसको फ्रीकिंग से हम लोग क्या कहते थे, एक फ्री कॉल्स बनाने के लिए एक जो इलीगल मेथड रहती थी, ठीक है, हैकिंग टेक्निक रहती थी, उसको हम लोग कहते हैं फ्रीकिंग, जिससे हम लोग फ्री कॉल्स बना सकते थे, फ्री कॉल्स कर सकते थे। Okay, next question is in context of memory card, memory card से रिलेटेड ये एसडी और एमएमसी का फुल फॉर्म हमें पूछा गया। एसडी का फुल फॉर्म होता है गाइस सिक्योर डिजिटल, और एमएमसी का मतलब होता है मल्टीमीडिया कार्ड, ठीक है, एमएमसी, ठीक है, एमएमसी मतलब होता है मल्टीमीडिया कार्ड, और एसडी कार्ड हम लोग इसको कहते हैं, ठीक है। इस तरीके से आपने कैमरास में वगैरह देखा होगा, इसको हम, इसका फुल फॉर्म रहता है basically secure digital. Option C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is a network layer firewall works as a, एक नेटवर्क लेयर की नेटवर्क लेयर फायरवॉल जो है वो क्या किस तरीके से वर्क करती है, ठीक है, ये basically as a packet filter करके वर्क करती है। आपके ऑप्शन में ए और बी भी है, लेकिन फ्रेम फिल्टर नहीं होगा, सिर्फ ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। जो पैकेट फिल्टरिंग फायरवॉल रहती है वो ऑपरेट करती है कौन से लेयर के अंदर, ऐसा क्वेश्चन अगर आपको पूछा तो नेटवर्क लेयर के अंदर, ठीक है। ये लेयर कौन सी रहती है, थर्ड नंबर की लेयर रहती है, ऐसे आपको ध्यान में रखना होगा। Okay, next question is which of the following memory is used to minimize memory processor speed mismatch? Which of the following uh, memory is used to minimize memory processor speed mismatch? It is known as a cache memory. Option C इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। Next question is which of the following is used by banking industry to handle large amount of large volume of check, ठीक है, इसको हम लोग कहते हैं MICR code, magnetic ink character recognition करके मशीन आती है हमारे पास में, ठीक है। MICR code रहता है नाइन डिजिट का, ठीक है, नाइन डिजिट का MICR code रहता है, उसको स्कैन करने के लिए कौन सी मशीन का काम रहता है, MICR code, और ये कहाँ पे यूज़ की जाती है, बैंकिंग में, जिससे चेक्स को ऑथेंटिकेट करने के लिए काम में आता है, वैलिडेट करने के लिए काम में आता है। Okay, next question is which of the following are line printer and page printer respectively. इसमें से कौन सा एक लाइन प्रिंटर है और पेज प्रिंटर है? लाइन प्रिंटर है वो टाइप, लाइन प्रिंटर का एक टाइप है हमारा भाई ड्रम प्रिंटर, और जो पेज प्रिंटर है वो आते हैं हमारे पास laser printer. Okay, option B इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा। Next question is the information that gets transform to in encryption is what, ठीक है, the information that gets transform in a encryption, जो इन्फॉर्मेशन इनक्रिप्शन के द्वारा ट्रांसफॉर्म की जाती है उसको हम लोग कहते हैं प्लेन टेक्स्ट, ठीक है। इनक्रिप्टेड टेक्स्ट, इनक्रिप्टेड टेक्स्ट नहीं होगा गाइस, ऑप्शन गलत हो जाएगा यहाँ पे। ऐसे ही ऑप्शन आप पे आपके एग्जामिनेशन में देखने को मिलता है और यही हमारे कंफ्यूजन करा देती है और हम लोग काफ़ी आसानी से इसका ऑप्शन डी भी मार्क करके आ सकते थे। देखिए प्लेन टेक्स्ट में ही हमारे इन्फॉर्मेशन कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। मान लो यहाँ पे मैंने कोचिफाई लिख के रखा है, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से जो प्लेन टेक्स्ट में जब ये इनक्रिप्ट होती है तो उसको ए डॉलर, ठीक है, या फिर हम लोग कह सकते हैं A Z P capital C Y Q, इस तरीके से हमारे कन्वर्ट हो जाती है। तो ये क्या है, प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट होता है, लेकिन आप इसको पढ़ के समझ पा रहे हो क्या? नहीं, क्योंकि ये इनक्रिप्टेड है, ठीक है। हमें इसको पढ़ने के लिए इसको क्या करना पड़ेगा, डीक्रिप्ट करना पड़ेगा, ओके। तो जो प्लेन टेक्स्ट है, ठीक है, क्रिप्टोग्राफी में वो हम लोग जो रेगुलर रीडेबल टेक्स्ट ही रहता है जब वो प्लेन टेक्स्ट में कन्वर्ट होते हैं, ठीक है। That means a plain text in a cryptography is often regular readable text before it is encrypted into the cipher text, ठीक है, या फिर हम लोग कह सकते हैं रीडेबल टेक्स्ट, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान में रखनी होगी। जो साइफर टेक्स्ट है, ठीक है, ये हमारा इनक्रिप्टेड टेक्स्ट है जो कन्वर्ट किया जाता है प्लेन टेक्स्ट में, ठीक है। हम लोग पढ़ तो पाते हैं लेकिन समझ नहीं पाते, इसको पढ़ने के लिए समझने के लिए डिक्रिप्शन करना रहता है, ठीक है। इसी से हमारा सिक्योरिटी बढ़ जाता है गाइस, ओके। ये इसको किसके लिए काम में आता है, इनक्रिप्शन वगैरह आपके पासवर्ड को सिक्योर करने के लिए काम में आता है, ओके। बढ़ते अभी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या कह रहा है, what are the forms of password cracking technique. अलग अलग टाइप के पासवर्ड क्रैकिंग टेक्निक्स यहाँ पे हमें पूछी गई है, इसमें से कौन सा एक वैलिड फॉर्म है या फिर कौन से है मल्टीपल भी। तो ध्यान में रखना का अटैक सिलेबल, ठीक है, attack brute forcing, attack hybrid, ये सारे हमारे पासवर्ड क्रैकिंग टेक्निक्स है। ध्यान में रखना होगा, ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर आ जाएगा, ओके। देखते हैं हमारा next question, dash is a malicious software that alters the regular functionality of OS, take full control of the targeted system and acts as a system administrator on the victim system. ये एक जो रूट किट रहता है ये क्या करता है गाइस, एज अ एडमिनिस्ट्रेटर करके वर्क करता है और हमारे पूरे सिस्टम का कंट्रोल ले लेता है उसके पास में, ठीक है, और वो जो चाहे हमसे करवा सकता है, ठीक है, इन टर्म्स ऑफ मॉनेटरी हो, इन टर्म्स ऑफ एनीथिंग, ठीक है। ये एक हमारा एक मैलिशियस सॉफ्टवेयर है, ठीक है। और जो रेगुलर फंक्शनलिटी है उसको ये हमारा जो रेगुलर फंक्शनलिटी रहती है उसको डिफर करता है, ठीक है। होता क्या है मैलिशियस सॉफ्टवेयर में, ये क्या करता है, मेजरली इनका जो काम रहता है वो आपसे मॉनेटरी गेन लेना है, ओके, मॉनेटरी गेन लेना, आपसे पैसे उगलवाना, ठीक है, ये इसका काम रहता है रूट किट्स का, ठीक है। तो ये एक टाइप ऑफ हमारा मैलिशियस सॉफ्टवेयर है, ठीक है। तो ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट Questions, ठीक है, आपके आने वाले examination IBPS RRB PO CLERK Mains के एग्जामिनेशन के लिए आपको सेशन कैसा लगे मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप कमेंट करके बताइएगा, ठीक है। इस सेशन को आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। नए सेक्शन के लिए मैं आपको क्वेश्चन छोड़ के जा रहा हूँ। क्वेश्चन क्या है, which button is called as a middle button used as a third mouse button by pressing on it. इसका करेक्ट आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। इस सेशन को आपके दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। हमारे चैनल कोचिफाई को यहाँ पे आप क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हो और इसका हमारा जो एप्लीकेशन है डाउनलोड करने के लिए यहाँ पे आप क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो गाइस, ठीक है। Telegram चैनल को ज्वाइन कीजिएगा सो दैट इंटरेक्टिव डिस्कशन हम आपके साथ में करते रहेंगे। कोई भी सेशन की रिक्वायरमेंट होगी तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स के माध्यम से आप कमेंट करके पूछ सकते हो। So thank you for watching this session guys, have a nice day.